हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Motors और बहुत सारी ऑटो कंपनीज़ के बारे में, स्पेसिफिकली Tata Motors पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आज Tata Motors आप देख सकते हैं करीबन आठ रुपये पच्चीस पैसे तक गिरता हुआ नजर आया। करीबन पॉइंट एट फाइव परसेंट का फॉल जो है वो हमको Tata Motors में आज देखने को मिला है। अगर आप Tata Motors को लगातार फॉलो कर रहे हैं तो आप पिछले एक महीने में देखेंगे कि Tata Motors में सिर्फ गिरावट देखने को मिली है। साढ़े ग्यारह परसेंट दोस्तों स्टॉक ऑलरेडी हमको करेक्ट होता हुआ नजर आ चुका है और अभी भी अगर आप देखेंगे तो डेफिनेटली गिरावट चालू है। दोस्तों आज 976.90 पर स्टॉक ओपन होता है, 984.50 तक जाता है, बट उसके बाद शेयर में फिर गिरावट देखने को मिलती है तो करीबन 958.90 का लो बनाता है। अब ये कह सकते हैं दोस्तों बेसिकली जो स्टॉक है वो डेफिनेटली अपने लोस के करीब बंद हुआ है, बल-, भले वहाँ से हमको थोड़ी बहुत रिकवरी देखने को मिली, बट स्टिल आज का सेशन भी अगर आप Tata Motors के लिए देखेंगे तो डेफिनेटली एक वीकनेस बढ़ा ही रहा। जरूर पिछले छः महीने में दोस्तों अगर आप स्टॉक को देखेंगे तो यहाँ पर जितनी तेज़ी इसने बनाई थी वो ऑलमोस्ट खो चुका है, बल्कि अब छः महीने में पच्चीस रुपये पचासी पैसे नीचे दिखता है, यानी करीबन ढाई परसेंट का आपको नेगेटिव रिटर्न जो है वो बेसिकली कंपनी देती हुई नजर आ रही है। तो गिरावट के पीछे का बड़ा कारण क्या था? तो दोस्तों गिरावट के पीछे का बड़ा कारण था आज Auto sales का आना। दोस्तों कंपनी की Auto sales निकल कर आई और Auto sales ने फिर से दोस्तों निराश कर दिया। दोस्तों Tata Motors की जो Auto sales हमको आती हुई नज़र आई है वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। कंपनी ने दोस्तों September के मंथ में करीबन 69,694 यूनिट्स बेची, जो September 2023 के हिसाब से जो कंपनी ने बेची थी गाड़ियाँ वो कुल मिलाकर 82,023 यूनिट्स थी। यानी अगर आप साल पर साल देखेंगे तो कंपनी ने ऑलमोस्ट 15% की यहाँ पर आ, कह सकते हैं डिक्लाइन दिखाया है। इस प्रकार की बड़ी गिरावट आपको कंपनी के नंबर्स में आती हुई नजर आई है जो दिख रही है Auto sales के हिसाब से। मतलब 82,000 यूनिट्स कहाँ पर, और अब दोस्तों अगर आप देखेंगे तो वो कितना हो चुका है, मात्र 69,694। वहीं इससे जो प्रीवियस मंथ था दोस्तों यानी अगस्त का, उसमें कंपनी ने करीबन 71,693 यूनिट्स बेची थी, तो यहाँ पर भी करीबन 2.79% का आपको एक डिक्लाइन देखने को मिलता है। यानी ओवरऑल बात बताने वाली क्या है कि यहाँ पर जो नंबर्स है Tata Motors के, जो Auto sales के, वो डेफिनेटली फिर से वीक आते हुए नजर आए। पैसेंजर व्हीकल्स का जो सेल है वो कुल मिलाकर दोस्तों 9% तक डिक्लाइन करता हुआ नजर आया, करीबन 41,313 यूनिट्स कंपनी ने बेची है। यहीं इस साल में जो नंबर्स आए वो तो यही है, लेकिन पिछले साल तक करीबन दोस्तों कंपनी ने 45,317 यूनिट्स बेच दी थी। इसके अलावा दोस्तों जो कंपनी का नया मॉडल है राइट, द कर्व, उसका डेटा अभी दोस्तों कंपनी ने यहाँ पर नहीं बताया, वो नंबर्स हमको बाद में आते हुए नज़र आएंगे, बट कंपनी ने कहा है कि वो डेफिनेटली अच्छा करता हुआ नज़र आ रहा है। याद रखिएगा ये उसमें इंक्लूडेड नहीं है। ओवरऑल दोस्तों जो कंपनी की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एक्सपोर्ट थी वो भी दोस्तों कुछ खास नहीं कर पाया। मतलब जो कंपनी ने एक्सपोर्ट पिछली बार की थी उससे भी ऑलमोस्ट 51 परसेंट तक का डिक्लाइन देखने को मिला है। 250 यूनिट्स दोस्तों इस बार कंपनी ने एक्सपोर्ट किया जो पहले 508 तक था, राइट। सेवन ट्वेंटी सेवन परसेंट का मंथ ऑन मंथ डिक्लाइन भी आपको देखने को मिला है, राइट। तो ओवरऑल जो Tata Motors के नंबर्स है वो काफ़ी वीक आते हुए नजर आए, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कंपनी के जो ईवी सेल्स है उसमें भी आपको गिरावट देखने को मिली है। तो ऐसे नंबर्स के पीछे का कारण क्या है, तो इसमें दोस्तों कंपनी के मैनेजमेंट ने क्या कहा ये आपको बताता हूँ। देखिए, Tata Motors ने साफ साफ कहा कि Tata Motors ने dispatch fewer cars to dealership ahead of the crucial festive season, underscoring the inventory buildup seen in the wider industry. मतलब कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे साफ साफ कहा है कि उन्होंने जो उनके डीलर्स हैं उनको ज़्यादा कार डिस्पैच नहीं किए, फ्यू कार से डिस्पैच करी है बिकॉज कंपनी फेस्टिव सीजन के ऊपर ध्यान रख रही है, फेस्टिव सीजन को देख रही है। इसलिए कंपनी ने कहा है कि उन्होंने थोड़ा सा इन्वेंट्री बिल्डअप कर रही है ताकि अच्छा उनके पास इन्वेंट्री है। Tata Motors का जैसा आपको पता है नंबर्स में तो आपको डेफिनेटली एक डिक्लाइन देखने को मिला ही मिला, लेकिन इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि अगर आप नोटिस करेंगे तो Tata Motors में अक्रॉस ऑल द सेगमेंट्स जो नंबर्स है वो आपको वीक आते हुए नजर आए। सो यहाँ पर दोस्तों कंपनी ने साफ साफ क्या कहा, ये इंपॉर्टेंट बात है। तो उन्होंने कहा जो पैसेंजर व्हीकल्स इंडस्ट्री है Q two F Y twenty five के अंदर, वहाँ पर करीबन पाँच परसेंट का डिक्लाइन देखने को मिला है रिटेल्स के अंदर। जो वाहन रजिस्ट्रेशन है, राइट, वो डेफिनेटली आपको कम आते हुए नजर आए, driven by slow consumer demand and seasonal factors. ये बेसिकली दोस्तों कंपनी ने कहा, यानी उनका कहना है कि जो डिमांड है वो डेफिनेटली उतनी अच्छी नहीं है। दूसरी बात, कुछ सीजनल फैक्टर्स भी थे जिसके कारण जो गाड़ी बिक्री थी वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाई। लेकिन जो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं Tata Motors के ईवी सेल्स के बारे में, तो देखिए उन्होंने ईवी पे क्या कहा है। ईवी सेल्स का जो पर्सनल सेगमेंट है वो अफेक्ट हुआ है by lapse of registration and road tax waivers in key states, ये बेसिकली कहा है। मतलब जो दोस्तों यहाँ पर हम कह सकते हैं पहले आपको वेवर्स मिलते थे, राइट, आपको जो यहाँ पर छूट मिलती थी कि अगर आप ईवी गाड़ी खरीदेंगे तो आपको इतना बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा, जब से वो हटा है उसके कारण दोस्तों जो रजिस्ट्रेशन की रेट है वो भी डेफिनेटली डिक्लाइन करी है। उन्होंने कहा कि जो फ्लीट ईवी सेल्स है वो अभी भी continue to remain impacted due to lapse of FAME second and non inclusion of the fleet segment in the PM E drive scheme. मतलब बेसिकली जो सरकार ने दोस्तों फेम टू स्कीम चला रखी थी, फेम सेकंड स्कीम जैसे वो जो चला रखी थी, क्योंकि उसका हमको डिसकंटिन्यूशन देखने को मिल चुका है और जो इनकी ईवी सेल्स है वो इसलिए भी कम होती नजर आई बिकॉज वो पीएम ई ड्राइव स्कीम में भी नहीं आती है। सो इसके कारण वो उनका मानना है कि जो ईवी सेल्स है उस पर आपको इम्पैक्ट देखने को मिला है। लेकिन Tata Motors ने कहा है कि in terms of higher vehicle registration, registration जो है वो बेसिकली अब पिकअप कर रहे हैं पेस। उन्होंने कहा कि at the end of the month वो कह उनको उनका देखना है कि फेस्टिव पीरियड के कारण डेफिनेटली जो रजिस्ट्रेशन है वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम फोकस हैं कि किस तरीके से कंज्यूमर प्रेफरेंस को के ऊपर फोकस करें, एक्साइटिंग रेंज ऑफ व्हीकल्स के ऊपर फोकस करें और हमारे डीलर नेटवर्क के साथ एक हेल्दी रिलेशनशिप मेंटेन करें, बेसिकली ये कंपनी ने कहा है। सो, इसका मतलब Tata Motors के लिए क्या है? देखिए Tata Motors की जो इस बार भी Auto sales निकल कर आई और इससे पहले वाली Auto sales भी थी, वो डेफिनेटली वीक देखने को मिली। और जब से दोस्तों वो डेटा निकल कर आया, अगर आप नोटिस करेंगे शेयर में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। वैसे तो छः महीने में गिरा है, लेकिन पिछला एक महीना बहुत अच्छा नहीं रहा, क्योंकि नंबर्स जो Auto sales के थे वो अच्छे नहीं आए। Auto sales के अच्छे नंबर्स ना आने का मतलब क्या है कि डेफिनेटली दोस्तों जब कंपनी के अब आपको क्यू टू नंबर्स आते हुए नजर आएंगे, वो भी ऐसा लगता है कि इस बार आपको वीक देखने को मिलेगा। वहाँ पर भी दोस्तों थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिल सकती है कंपनी के क्यू टू रिजल्ट्स के अंदर, वहाँ पर भी आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। ये भी दोस्तों एक सबसे बड़ा कारण है कि स्टॉक में एक प्रेशर आपको ऑलरेडी क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। बट क्या इससे कंपनी खराब हो गई? ऑब्वियसली बात है कंपनी खराब नहीं है, लेकिन आपको समझना पड़ेगा मार्केट हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग होते हैं, तो उस पर पहले ही बाजार रिएक्शन देता है जो एग्जैक्टली मेरे हिसाब से रिएक्शन दे रहा है। अब देखना ये कि स्टॉक कितना प्रेशर में आता है, because बट ध्यान रखिएगा टेक्निकली अगर शेयर यहाँ पे साढ़े नौ सौ से नीचे जाता है तो डेफिनेटली आपको एक फ्रेश राउंड ऑफ सेलिंग देखने को मिलेगा जिसको नौ सौ के टूवर्ड्स लेकर जाएगा। लेकिन क्या हाल सिर्फ Tata Motors का ख़राब है या फिर बाकी कंपनीज का भी ख़राब है? जैसे अगर आप मारुति देखेंगे तो आज करीबन पॉइंट सिक्स एट परसेंट नीचे बंद हुआ, लेकिन वहीं एम एन एम की अगर बात करते हैं तो एम एन एम में शानदार तेज़ी देखने को मिली। तो देखिए जो Auto sales आई है, अगर मैं आपको सब कंपनीज के बताता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेजर ब्रांड जिसमें Hyundai और Tata Motors आते हैं, वहाँ पर एक डाउन टर्न देखने को मिल रहा है, while strong exports and growing sales to other original equipment manufacturers, जिसमें मारुति सुजुकी के नंबर्स अच्छे आते हुए नजर आए। एम एन एम जो महिंद्रा है उनके दोस्तों नंबर्स भी अगर आप देखेंगे ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री पे है, और टोयोटा के भी। तो Hyundai ने कैसे नंबर्स पेश करे? देखिए Hyundai ने करीबन 10.38% का डिक्लाइन दिखाया है इस बार नंबर्स के अंदर, ये आपको साफ देखने को मिलेगा। 64,201 यूनिट्स जो है वो बेसिकली दोस्तों कंपनी ने इस बार बेची है। डोमेस्टिक सेल्स में भी आपको गिरावट देखने को मिली है, राइट। अगर मैं किया इंडिया की बात करता हूं तो किया इंडिया के दोस्तों जो टोटल सेल्स है वो 17% अप आती हुई नजर आई है। अच्छे नंबर्स हम कह सकते हैं बेसिकली इनके आए हैं। देन इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मारुति के, तो मारुति के नंबर्स में दोस्तों ओवरऑल आपको थोड़ी सी गिरावट ज़रूर देखने को मिली है कुछ सेगमेंट्स के अंदर, बट कुछ सेगमेंट अभी भी बढ़िया करते हुए नजर आ रहे हैं। वहाँ पर एक माइन्यूट सी ग्रोथ देखने को मिली, क्लोज टू वन परसेंट से भी कम है, पर थोड़ी बहुत ग्रोथ देखने को उधर मिली है। बाकी यहाँ पर जो एम जी मोटर है, इट एम जी मोटर ने करीबन यहाँ पर 8.3% का गिरावट दिखाया, यानी सेल्स कम होती हुई नजर आई है। वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा के अगर हम नंबर्स की बात करते हैं तो डोमेस्टिक सेल्स जो है वो करीबन 51,062 यूनिट्स पर आते नजर आए हैं, करीबन 24% की सालाना ग्रोथ दिखाते हुए नजर आए हैं, ये हम साफ कह सकते हैं, राइट। तो अच्छे नंबर्स आपको आते हुए नजर आए और जो मंथ ऑन मंथ सेल्स हैं वो भी दोस्तों करीबन 18% अप देखने को मिली है एम एन एम की, राइट। Then Tata Motors की तो हमने बात कर ही ली है कि नंबर्स डेफिनेटली वीक आते हुए नजर आए। टोयोटा किर्लोस्कर की अगर बात करते हैं तो टोयोटा किर्लोस्कर ने ऑलमोस्ट 14% की ग्रोथ दिखाई है, राइट। अच्छा उनका भी आ, महीना गया है ये। सो, इस प्रकार के नंबर्स जो है वो बेसिकली आपको देखने को मिलेंगे। तो मिले जुले हम कह सकते हैं कि दोस्तों ऑटो कंपनीज नंबर्स अभी पेश कर रही है, क्योंकि देखिए Tata Motors अपने आप में काफ़ी ज़्यादा व्हीकल सोल्ड करती है, तो नंबर्स आपको ऑब्वियस सी बात है गिरता हुआ नजर आया, बट एक्सपेक्टेशंस क्या है कि आने वाले हफ्ते में सही होगा। तो लेट्स आने वाले महीने माफ़ करिएगा, राइट। तो लेट्स सी क्या होता है, फेस्टिव सीजन किस तरीके का जाता है ये देखने वाली बात होगी। बट नो डाउट इससे Tata Motors के स्टॉक पे इंपैक्ट तो पड़ेगा ही और ऑब्वियसली वो इंपैक्ट आपको पड़ता हुआ दिख रहा है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.